जय आए महाकाल दोस्तों कैसे हैं आप लोग आसा करता हूँ भले चंगे होंगे मजें में होंगे दोस्तों आज मैं आपको एक एसा प्रयोग बताने जा रहा हूँ कि जिसको करने से आपकी काया पलट हो जाएगी जो कोई भी व्यक्ति इस प्रयोक को करेगा उस व्यक्ति की काया पलट होना निश्चित है तय है हमारे हाँ पर काफी ऐसे उपाए हैं काफी ऐसी विद्याए हैं काफी ऐसे तंत्र मंत्र हैं कि जिनके जरिये व्यक्ति अपना भविस से बदल सकता है और कई एक तो ऐसी हैं कि जो चीजे scientifically भी प्रूव हो चुकी है कई चीजे हैं कि जिनको अब science ने भी अपनी तरफ से प्रूव कर दिया है कि हाँ इन चीजों को करने से व्यक्ति के मन में या उसके घर में कभी भी negative energy नहीं रहती है negative energy ही वह वस्तु है कि जो व्यक्ति को मात देती है, हार दिलाती है उसको दरिदर्दा और घरीबी में जीवन जीने के लिए मजबूर करती है जिस किसी भी व्यक्ति के घर से या उसके दिलो दिमाग से negativity चली जाएगी वह व्यक्ति हमेशा ही अपने जीवन में प्रगती करेगा और अपने साथ साथ अपने आसपास रहने वालों के जीवन में भी रोशनी डालेगा तो आज मैं आपको ऐसे ही कुछ उपाय बताने वाला हूँ कि जिनके जरिये आपका जीवन समूलता बदल जाएगा सबसे पहले तो आप क्या करें कि आप जो घर में जब भी खाना बनाते हैं तो उसमें जब आपकी पहली रोटी आप बनाते हैं तो उस रोटी में आप क्या करें कि जो भी आपके घर में खाना बना है वो सारा ही खाना थोड़ा थोड़ा सा निकाल दे और इसको आप किसी गाए को खिला दे ऐसा करने से आपके घर की जितनी भी नेगिटिविटि होगी किसी की हाय बद्दू होगी तो वो इसके साथ जाती रहेगी जो अंतिम रोटी है उसमें जरासा घी लगा गर के कुट्ट्य को खिला दे और हो सके तो काले कुत्ते को खिलाएं ऐसा करने से जो कोई भी आपके घर में ग्रह, दोस, पीड़ा वगएरे होगी वो भी खत्म हो जाएगी, सांत हो जाएगी सवेरे के समय, आप एक काम और करें, कि घर में हमेशा आपका जो घर का मुख्ये देहलीज है, चोखटे उस पे दिया हमेशा लगाएं घर में पूजा का स्थान नहीं है, तो पूजा का स्थान जरूर बना लें और उसको उत्तर पूर्व या पूर्व दिसा की तरफ रखें, या तो पूर्व दिसा में रखें, या उत्तर पूर्व कोण में उसको रखें, लेकिन हमेशा घर में एक पूजा का स्थान होना चा चाहिए घर के हर व्यक्ति को इसमें बेटना चाहिए ये वह जगा है कि जहां से आपकी नेगेटिविटी खिच जाती है और आप बहुत सारी पोजिटिव एनरजी जहां से प्राप्त करते हैं। कोई भी नेगेटिव एनरजी लेकर क्या होंगे वो सारी ही नेगेटिव एनरजी चली जाएगी और हो सके तो इसके बाद तुरंत ही जहां पूजा का स्थान है वहां जाएं पांच मिनट बेटें प्रभु का स्मरण करें पूरे दिन में क्या हुआ उसका ध्यान करें। प्ले दिन आप उस चीज़ को पाने के लिए और ज्यादा मजबूत बनेंगे अधिक प्रयत्न करेंगे। इसके साथ साथ आप सवेरे के एक दो प्रयोग और कर लें तो आपका जीवन सफल हो जाएगा। जब आप सवेरे उठते हैं तो उठते के साथ ही आप विस्तर पर बैठे बैठे ही आपको यह क्रिया करनी है। और इस संपूर्ण क्रिया में आपको पांच मिनिट से अधिक का व्यक्त नहीं लगने वाला है, लेकिन ये पांच मिनिट आपकी जीवन को बदल देंगे। जब आप सवेरे उठते हैं बिस्तर में तो हो सके तो पूर्व या उत्तर पूर्व दिसा के तरफ मुख कर लें नहीं कर पाते हैं कोई दिकत नहीं ध्यान रहता है कोई बात नहीं जहां बेठे हैं विस्तर में उठकर के भेट जाएं दोनों हाथों को इस तरह से कर लें और इसकी जो लकीरे हैं इन दोनों लकीरों को आपको आपस में मिला देना है और इसको देखते हुए आपको बोलना है और तीन दफे आपको इस तरह से आपके चेहरे से हाँ धुमाना है ऐसा करने से जितनी भी आपके पास में नकारात्मक सकती होगी वो सारी चली जाएगी और आप उसी चण पोजिटिव एनर्जी से भर जाएंगे दूसरा ये जो चीज बता रहा हूँ ये भी साइटिफिकली प्रू हो चुकी है कि जब भी आप अपना पेर बिस्तर से नीचे रखें तब आप ये चेक कर लें कि आपकी कौन सी नासिका चल रही है इस तरह से आप चेक कर सकते हैं जिस नासिका से आपके स्वांसो स्वांस आ जा रहा है वो आपकी नासिका चल रही है और उसी को आप सबसे पहले नीचे रखें उस पेर को और धरती माता को नमन करें ऐसा करने से आपके पूरे दिन में आप जो कोई भी काम करेंगे उसमें सारी प्रकृति कुदरत आपके साथ रहेगी एक काम होर करें कि जब आप घर से बाहर निकल रहे हैं तब भी आप इसको चेक करें और जो आपके नासिका चल रही है जो नाड़ी आपकी चल रही है वही पेर घर से बाहर पहले निकालें आपको हर काम में सफलता मिलेगी तो चलिए दोस्तों इसी के साथ मुझे देजिए विदा और आप लोग देखते रहे दियु परकास और अपने जियुन में लावनुत होते रहे धन्यवाद